pitaji akhbar padh chuke honge, इस सेंटेंस की English जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करते हैं। तो दोस्तों इस सेंटेंस के अंत में है कि पढ़ चुके होंगे, यानी कि जिस भी सेंटेंस के अंत में चुके होंगे, चुका होगा आए, वो futuretense का सेंटेंस होता है और ये सेंटेंस futureperfect का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureperfect के अफर्मेटिव सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करने का नियम होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है पिताजी, यानी कि पिताजी को English में कहते हैं फादर। तो पहले सब्जेक्ट में लिखेंगे फादर, उसके बाद शैल या will have में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लगाना है, तो यहाँ पे will have रहेगा, उसके बाद लिखना है वर्ब का थर्ड फॉर्म और इस सेंटेंस का वर्ब है पढ़ चुके होंगे, यानी कि पढ़ना। पढ़ना को English में रीड कहते हैं, रीड का थर्ड फॉर्म होता है रीड, लेकिन थर्ड फॉर्म यदि हो तो रीड को रीड रेड कहते हैं, ठीक है, रेड। ऐसा लगता है जैसे कि हम रेड कह रहे हैं, लेकिन वो लिखा होगा रीड जो कि फर्स्ट फॉर्म होता है, लेकिन थर्ड फॉर्म के लिए उसे आप रेड कहना है आपको। उसके बाद लिखना है ऑब्जेक्ट और इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है अखबार, ठीक है, तो अखबार को English में न्यूज़पेपर कहते हैं, तो रेड के बाद लिखेंगे द न्यूज़पेपर। pitaji akhbar padh chuke honge, इस सेंटेंस की English होती है father will have read the newspaper. Father will have read the newspaper. दोस्तों ऐसे और भी सेंटेंसेस का English translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल की playlist में जाएं और रोजाना translation यदि आप सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.